नमश्कार आप देख रहे हैं मानी गुरू मैं हूँ पलवी अरौन बर्मा इन फैक्ट अपने बच्चों से तो हर माबाप प्यार करते हैं लेकिन एक रिस्पॉंसिबल पेरेंट वो है जो अपने बच्चों के बविश्य को सिक्योर करें बच्चों का बविश्य स्रक्षित करने के कई तवरे के हो सकते हैं इसके लिए खुद माता पिता को फिनाशली स्टेबल होने के साथ साथ फिनाशली प्रिपेर भी होना जरूरी है आम तोर पर लॉग चाइल प्लान के जरिये जिम्धारे को निभाते हैं लेकिन क्या सिर्फ चाइल प्लान लेना काफी है आकर इस महंगाय के दौर में चाइल प्लान्स के एहमियत और उसकी कफायत कितनी है इस पर बात करने के लिए हमारे साथ आज हैं आएसे प्रदेंशल लाफ इंशॉरंस के चीफ सेल्स इंडिस्टिबूशन मिस्टर प्रणव मिश्रा वाइगरम प्रणव जब बात होती है चाइल प्लान्स की तो ट्रडिशनली यह रिटर्न्स के लिए खरीदे जाते थे मतलब इन फाक्ट अभी तक भी अगर हम माइंड सब समझते हैं सबसे बड़ी बात जो है जब आप बच्चों के भविश्य के लिए देखते हैं और बच्चों के लिए प्लानिंग करते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि मैं उसके लिए क्या चाहता हूं उसके भविश्य के लिए क्या चाहता हूं और रेलेव तो मैं उसके लिए कुछ भचत करना चाहता हूँ लेकिन इसमें सबसे बड़ी चीज यह है कि मैं एक माता-पिता होते हुए जिन्दा रहूंगा की नहीं रहूंगा और वहाँ पर आकर सबसे बड़ी सुई अटक जाती है कि मैं 20 लाक रुपे तक का या 30 लाक रुपे तक की बचत over next 15 years, 20 years जब बच्चा मेरा 15 या 20 साल का होगा उस समय तक बचा पाऊंगा नहीं तो यह एक बहुत बड़ा mindset था उसके साथ लोग पैसा बचाते थे आज की तारीक में देखा जाए तो अगर आप child plan के बारे में बात कर रहे हैं तो यह मेरे रहते हुए या मेरे ना र हैने पर भी क्या यह उसका भविश इस तरह से सुरक्षित हो सकता है यह एक नई धारना चालू हुई है और इसलिए बचत के साथ-साथ एक अच्छा सा कवर child plan के थुरू एक अच्छी सी kitty या piggy bank के साथ-साथ एक अच्छा कवर के तहत नया प्रचलन चालू हुआ है इन फैक्ट हर कोई चाहता है कि जो उसके बच्चे हो वो financially independent हो और एक secure future उनका हो अगर ऐसे हम और जो अन्या insurance plans मौजूद है उनसे compare करें तो cost की जहां तक बात है यह इसमें premium कि side पर होगा यानि कि अगर एक parent term plan से अगर इसको compare करें क्योंकि financially secure करने का एक तरीका ये भी है कि वो एक term plan करीच सकते हैं अपने नाम पर और एक nominee के तौर पर यानि कि उनका future secure करने के तौर पर वो अपनी wife को या spouse को इसका nominee बना सकते हैं तो जहां तक cost की बात है किस तरह से देखेंगे अलग-अलग insurance plans को पलवी ये question बड़ा अच्छा है क्योंकि एक तरह से देखा जाए तो term plan और child plan का क्या comparison करा जा सकता है child plan जो है वो एक तरह से cover भी देता है और साथ में उसमें एक benefit बड़ा जिसको बोलते हैं dual benefit मेरे रहते हुए मेरे बच्चे के लिए मैं से लाक रुपे के हिसाब से अगले 20 साल तक एक एक लाक रुपे देता हूँ और 20 साल में या 10 साल में तक भरा और 20 साल में उसकी वो है तो यह बढ़ कर कुछ 20 लाक हो जाएगा अगर कुछ नहीं, अगर मैं से 5 साल बाद नहीं रहा, तो ये 20 लाग का जो मैंने cover लिया है, मेरे को उसी समय मेरे परिवार को मिल जाएगा, जिससे की उसकी current education को देखा जा सकता है, साथ में इसके साथ जुड़ा हुआ premium है, ये plan continue रहेगा, और जब वो 20 साल का होता है, तब company उसका premium देगी, और फिर से वो जो 20 लाग की राशी है, वो पूरी तरह से उस बच्चे के बहुशे के लिए सुरक्षित करेगी, जहां तक term plan का सवाल है, term एक बहुत बड़ा दाइरा तै करता है, एक human life value जिसको बोलते हैं कि अगर मैं से 40 या 45 साल की उमर है मेरी, और अग मैं करीब करीब 6 लाख रुपे खर्चे करता हूं और अगले 15 साल तक मैं कमाऊंगा, तो मेरी human life value बनती है 90 लाख रुपे की, शायद चाइल्ड का इसमें योगदान में, या चाइल्ड के लिए योगदान में 10 या 20 लाख का करने वाला हूं, बाकी 75 लाख या 70 लाख जो है चाइल्ड प्लान सेविंग्स प्लस कवर है, टर्म प्लान ओवराल एक बहुत बड़ा कवर है, तो टर्म प्लान में आप एक करोड रुपे का कवर ले सकते हैं, 8000 से 10,000 रुपे के तहट, वाइल चाइल्ड प्लान चुकी सेविंग्स है, और टर्म प्लान में अगर कुछ ह गुछ नहीं होता तो कुछ भी नहीं मिलेगा जह वे इस टर्म पलान इसलिगी chínhुत कर्या है तो आप कर दो चानल आपको कट्रेंगे तुह नहीं होता है। और महेंगे हो इस ल Den WR kry भास हृ लिए गवार के चुछ करेंगे कि आप 20 तीस साल या 40 साल के लिए उस टर्म प्लान को खरीद रहें जहां तक चाइल प्लान का सवाल है जो ट्रडिशनल प्लान्स आया है उस पर भी हम चर्चा करेंगे कोवन से प्लान्स अवेलिबल है यह तरह का इंशॉरंस का इंवेस्मेंट प्लान है, पर अलग-अलग उम्र के पड़ावों पर एक मुष्ट राशी मिलेगी या कह सकते एक तरह का बूनस कामपनीज देती है क्या इस तरह के प्लान्स भी अवेलिबल है और इस तरह के प्लान्स पर आपकी राय क्या है क्योंकि टर्म प्लान का जो मकसद है वो completely different होता है जैसे अगर हम category wise अगर इसको समझे तो child plan कहां पर stand करता है तो बिलकुल सही कह रहे है आपकी जो term plan है वो pure risk cover है लेकिन term plan बहुत बड़ी ज़रूरत है क्योंकि इस देश में social security नहीं है तो इसलिए term plan लेना सबसे पहला अगर आपको insurance की policy लेनी है तो अपने human life को पहले protect कर लें इ पहली protection उसके बाद saving जहां तक child plan का सवाल है तो अगर मैं चाहता हूं कि मेरा बच्चा engineer बने तो मुझे ऐसा लगता है कि 20 साल की उमर में वो engineering में जाएगा 21 साल में वो अपना पहला साल complete करेगा अपने पहले दो semester complete करेगा तो अगर इस child plan से 21 साल की उमर में कुछ 20 राशी जो some assured है suppose 20 लाग का कवल लिया है तो 4 लाख रुपे मिल जाता है तो मैं उस समय उसकी higher study को fund कर सकता हूं इसी प्लान के तहरत फिर 20 के बाद 21 साल में एक payout फिर 22 साल में एक payout 23 साल में एक payout and final overall जो बचा हुआ राशी है वो 25 साल की उमर में पूरी मिल गई तो 5 साल क के दायरे में इस तरह के प्लान है कुछ प्लान इस तरह के हैं कि आप 50 प्रतिशत पैसा जैसे ही term complete हो रहा है उस समय ले सकते हैं और बाकी 50% आप divide कर सकते हैं अगले 5 साल में equally यूलिप के तहत जो child plan आते हैं उसमें आप 5 साल तक settlement option लेके हर साल 20-20-20% करके आप अवदी अ समेस्टर में शायद कम पैसे खर्च होते हैं जादा में तो जब चाहें तब आप निकाल सकते हैं इस तरह के साधन मौजूद हैं इसमें एक inbuilt child plan में waiver of premium का option होता है in case of death it gives you a double death benefit जी राइट यानि कि अगर इस तरह से इसको समझा जाए कि अगर risk cover आप लेने की सोच रहे हैं तो term plan एक best या बहतर option आपके लिए हो सकता है क्योंकि इसमें हाना कि return of premiums की options भी available लेकिन उसमें जो premium होगा वो higher side पे होगा यानि term complete होने के बाद आपको premium की रकम वापस मिलती है लेकिन वो काफी expensive plans होंगे तो जो basic term plans होते हैं यानि जो pure risk cover के लिए होते हैं वो आपको long run में आपकी family को cover भी करते हैं और अगर कोई भी emergency situation आती है तो जो भी nominee होगा उसको पूरा का पूरा cover मिलेगा जहां तक आपने waiver of premium की बात कहीं शैद कुछ select plans में यह options available भी हैं कुछ tips भी हम in fact आपसे चाहेंगे कि आप दरश्रकों को दें जो child plan लेने की सोच रहे हैं हाला कि आपने कहां जो इसमें cover होगा in comparison term plan काफी छोटा होगा यानि की जो अगर some are short है उसकी रखम काफी कम होगी और जबकि अगर हम premium से compare करेंगे तो premiums term plan में बहुत कम होगे online में बहुत कम premium पे options आपको मिल जाएंगे आपने कहां भी 10,000 तक की range में आपको एक करोड तक का online term plan मिल सकता है लेकिन जहां तक child plans की बात हैं फिर भी काफी popular है और in fact actually में कोई अपने पोर्टफोलियो में child plan भी रखना चाहता है तो उसके लिए आपकी tips क्या होंगी और जिसको बोलते हैं health benefit के plans भी जोड़ना बहुत जरूरी है क्योंकि जिस तरह की lifestyle change हो रही है वो जहां तक child plan के tips का सवाल है I think जैसे आप अगर देखेंगे कि हमारा बदलता हुआ mindset के हिसाब से हम अपने खर्चे बहुत बढ़ाते जा रहे हैं और हम एक basic तोर पे बोलते हैं कि आपको budgeting करनी है तो आपको अपने बच्चे के लिए कुछ पैसा apportion करना है तो जैसे की बच्चपन में हम देखते थे एक piggy bank होता था जिसमें हम चोटे चोटे गिफ्ट मिलते थे या पैसे मिलते थे उसमें डालते जाते उस तहत हमें एक अच्छा important चीज for the marriage of the child या फिर उसकी पढ़ाई क लिए जो भी priority है उसके हिसाब से एक allocation करना चाहिए कि हाँ मेरा ये 20 लाख रुपे का खर्चा अगले 10 साल में होने वाला है अब इस 20 लाख रुपे का खर्चा अगले 10 साल में होने वाला है मेरे रहते हुए या मेरे ना रहने पर भी ये 20 लाख रुपे की एक kitty होनी क्योंकि जो सबसे important चीज है ना हम अपने बच्चों को best देना चाहते हैं और अगर हम अपने बच्चों को best देना चाहते हैं तो कहीं न कहीं एक approach जिसको बुलते हैं life की balance sheet की उस balance sheet में child आएगा और वो child के प्रती आपने कितने asset create करे हुए है बनिजबत liability के इसलिए सबसे बड़ी tip यह है कि जिस तरह हम बच्चपन में एक piggy bank बनाते थे बचत की एक आदर डालते थे वैसे ही parents को एक separate kitty अपने बच्चे के higher education के लिए because education का जो inflation है वो बहुत बड़ा है और term जो है term plan जो है वो शायद सिर्फ life assured के रहने पे तो कुछ benefit नहीं करेगा बट ना रहने पर वो benefit कर सकता है तो इसलिए child की as a need बिलकुल ignore करना उस saving को कोई एक बहुत अच्छी चीज नहीं है उसके लिए separate budget बनाए आज की तारीक में एक अच्छे engineering college में बेजने का खर्चा करीब 8 से 10 लाक रुपया है एक अच्छा MBA कराने का 20 लाक रुपया है तो अगर झाल